नमस्कार, खमासान हैज़िटिप्स में आप सभी का स्वागत है लोग ब्लड प्रेशर हमारे लिए जानने वह हो सकता है इससे हलका ना समझे इसके बारे में जाने के लिए देखिए इसके लक्षन और बचाओं के बारे में कुछ तरीके आजकल के खानपान और अजीब लाइफस्टाइल के चलते लोगों में ब्लड प्रेशर की समस्या सबसे आम बात होती जा रही है इससे आराम पाने के लिए हम कई दवाओं का सहारा लेते हैं लेकिन ये दवाएं आपके परिशानी को खत्मन नहीं कर सकती इसके लिए हमें घर के उपचारों का भी सहारा लेना पड़ता है जादतर लोग हाई ब्लड प्रेशर की बारे में तो जानते हैं लेकिन इसके लक्षणों से भी बाकिफ होते हैं लेकिन लोग ब्लड प्रेशर की बारे में कम ही लोगों को पता है लो ब्लड प्रेशर हमारे लिए जान लीवा हो सकता है इसके बारे में जानने के लिए देखे ये वीडियो और जाने इसके लक्षन और बचाओ के तरीके लो बीपी कई कारण से होता है जैसे शरीर में पाने की कमी, दवाई का बुरा असर, सरजरिया गंभीर चोट के कारण, जैनेटिक स्ट्रेस, ड्रग्स, खाने से जुड़ी खराब आदतें, जादा भूखा रहना आदी ये सब लो बीपी के कारण हो सकते हैं तो हमें इसे सावधान रहना चाहिए यगर व्यक्ति को थकान महसूस हो, सिर्दर्द्ब हो, जी मचले, तवचा चिपचिपी हो जाए, बिहोशी जैसा हो, आँखों से धुंदला दिखाए दे, दिहाइडरेशन रहे, तवचा ठंडी और पीली पढ़ने लगे, तेज और उथली सासे आने लगे, तो ये सारे लो ब्लड प्रेशर के लक्षन है, लो ब्लड प्रेशर की स्थिति में शरीर के अंगों में सही तरह से खून की सप्लाय नहीं होती, जिस वचे से स्ट्रोक, हार्ट अटेक और किडनी फैल तक हो सकती है, बीपी जादा कम होने पर व्यक खाने की सलहा दी जाती है, लेकिन लो ब्लड प्रेशर में नमक आपकी मदद कर सकता है, लेकिन नमक का सेवन बढ़ाने या नमकीन चीज़े खाने से पहले अपने डॉक्टर से सलहा मशवरा जरूर करें, अगर आपको लगातार चकर आ रहे हो या सिर घूमने जैसा महसूस हो रहा हो, तो पानी की मातरा बढ़ा दें, पानी वैसे भी शरीर के बहतर क्रियानवयन के लिए जरूरी है, और जादा पानी पीने से डिहाइडरेशन से बचा जा सकता है, हर दिन कम से कम दो बार कच्चे चुकंदर का एक कब जूस पीएं, ये लो ब्लड प्रेशर के इल उसे हलके गर्म दूद के साथ पीएं, इससे भी लो ब्लड प्रेशर की समस्या हल हो जाएगी